पगर सुल्कान पुर से है जहांपर चोरी की घटना को अंजान देने के बाद लोगों ने एक शातिर चोर को पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया मामला गोसाई गंच इलाके के उघरपुर का है जहांपर दीती रात एक फिकप ने सवार हो कर शातिर चोर आये और होने मोबाईल की दुकान को निशाना बनाया चोरी करते लग पड़ोसी दुकानदार जग गया और उसमें दुकान मालिक को कौन से इसकी सूचना दी जिसके बाद दुकान मालिक मोखे पर आगए दुकान मालिक का कहना है कि कीच लोग दुकान से चोरी का सामान लेकर भागने में सकल हो गए जब कि एक शातिर चोर को उन्होंने मोखे से पकल लिया दुकानदार में इसकी सोचना पुलिस को दी, पुलिस ने आरोपी चोर को हिरासत में ले लिया है और पुस्तास कर अन्य चोरों की ख़लाश में जुग गई है, उधर दुकानदार का कहना है कि चोर लगबख डेड़ लाग का सामान ले गए है। तो जैसे सब लो आए, इसे से बाढ़े और जाके दो भाग गए, इसकी सूचना पुलिस नहीं चले गए। जाता लगा है, फ्रेंट खूल चुपी कि अंदर चोरी हो रही है। लगबख 6-7 लोग आए, इछे से जब घर लिये तो आगे से वो लोग गए। ख़डेरने ले ले पकड़ा गए जाके वहां गए। पकड़े उनको बाकी दो लोग गायब हो गए। दो लोग का वज़ाद बाबार पाठा धाबा पे रुके है। हाब डाला से। इसके बाद वहां रुके बाद हाँ चोरी हुई है। इन्वाटर बैटर बैटर सब जोरी हुए। खुछ बच्चा नहीं। उठा ले गए था। हाँ सब खाले हुए। लगबग कितने चोरी हुई हुई हुई। लगबग कम-कम डेढ़ दो लाग की चोरी हुई। कहां गर है। कैसे आय थे। क्या करने आये थे। थे कहने नंपके चला अलू नागे का हुई। कहां कोन लोग थे। थे हज़़गी तानिश, आँसुगराथे, आणिश। खरना कर दो